जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बहुत सुंदर प्रोग्राम मानस ज्योतिष ज्ञान में। तो मेरे Mithun Rashi के प्यारे जातक जातिका, आपके लिए बेहतरीन रिसर्च, अगस्त महीने की संपूर्ण जानकारी, बेहतरीन जानकारी आपके लिए, आपके जीवन में होने वाले सुंदर बदलाव की जानकारी आपके लिए लेकर के आया हूं। आपके राशि स्वामी हैं बुध, थर्ड हाउस में गोचर करेंगे, पर जैसा कि आप जानते हैं बुध अपना राशि परिवर्तन बहुत करते हैं, बट ऐसा अगस्त का महीना दिख रहा है जहां बुध अपना बहुत ज्यादा राशि परिवर्तन नहीं कर रहे हैं। सो बुध गोचर करेंगे आपकी राशि से थर्ड हाउस यानी सिंह राशि में, शुक्र के साथ जाकर के गोचर करेंगे, सूर्य के साथ, शुक्र के साथ और मंगल के साथ जाकर के बुध का गोचर रहेगा। साथ ही आपकी राशि अकेले, मैंने हमेशा कहा है कि एक राशि के प्रत्येक व्यक्ति पर एक जैसी घटना घटित नहीं होती है। एक राशि के प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की घटनाएं घटित होती हैं। मैं आपको एक उदाहरण के तौर पर समझाना चाहूंगा। जब हम लोग एबीपी न्यूज पर एक कार्यक्रम में चर्चा कर रहे थे आ, क्रिकेट मैच को टी ट्वेंटी को लेकर के, तो रोहित शर्मा जो है वो कैप्टन थे इंडिया के और बटलर जो है वो कैप्टन थे इंग्लैंड के। उस मैच के अंतर्गत, और रोहित की और बटलर की दोनों एक ही राशि है, अगर एस्ट्रोलॉजिकली देखा जाए, ढूंढा जाए तो बटलर और रोहित की एक ही राशि है। नाम पर मत जाइए, डेट ऑफ बर्थ से मैं बता रहा हूं। अब क्या हुआ, दोनों की मेष राशि पड़ती थी, एक ही दिन मैच हुआ। मेरा प्रेडिक्शन था कि इंडिया हारेगी, बाकी दस लोग मेरे साथ बैठकर कह रहे थे नहीं इंडिया हंड्रेड परसेंट जीतेगी। उस मैच में आपने देखा कि रोहित शर्मा जिनकी राशि मेष वो हारते हैं और बटलर जिनकी राशि मेष वो जीतते हैं। सो एक ही राशि के व्यक्तियों के साथ दो प्रकार की घटनाएं घटित हुई। यही मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि एक ही राशि के प्रत्येक व्यक्ति के साथ एक प्रकार की घटनाएं घटित हों, ये पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि एक राशि चार प्लैनेट से मिलाकर के बनती है, तीन प्लैनेट नक्षत्र में इन्वॉल्व होते हैं, एक प्लैनेट राशि स्वामी होते हैं। सो मेष राशि के स्वामी बुध हैं, थर्ड हाउस में होने के कारण और मंगल के साथ और शुक्र के साथ उनका समावेश होने के कारण, जिसमें शुक्र क्योंकि इसके पंचमेश हैं, बुध स्वयं लग्नेश और चतुर्थ हाउस के स्वामी होंगे, और मंगल क्योंकि इसमें थर्ड हाउस में विशेष पावरफुल माने जाते हैं। सो एक दृष्टि से अगर देखा जाए तो आपका मान सम्मान यश प्रतिष्ठा सब कुछ बढ़ने वाला है, लेकिन आपको क्रोध पर बहुत कंट्रोल रखना होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। बहुत सारी यात्राएं होती हुई दिख रही हैं, जल्दबाजी में कुछ कार्य करने से आपका नुकसान हो सकता है, इसलिए आपको सावधान रहने की आवश्यकता होगी।
बट डिफरेंट क्या होने वाला है, मैंने अलग-अलग नक्षत्रों की बात की है, अलग-अलग लोगों की बात की है कि अलग-अलग प्रकार के लोग होते हैं। सो डिफरेंट क्या घटित होने वाला है? डिफरेंट घटित होने वाला है जैसा कि mithun Rashi के पहले जो स्वामी बनते हैं आराध्य मृगशिरा नक्षत्र के अंतर्गत जो दो चरण आता है का और की, उसके स्वामी मंगल हैं। मंगल के थर्ड हाउस में होने के कारण विशेष जिनका नाम अक्षर mithun Rashi में का और की से स्टार्ट होता है, उनके लिए भाई बहनों से संबंध अच्छे होंगे, प्रसिद्धि प्राप्त होगी, खेल इत्यादि में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, बहुत सारी यात्राएं होने वाली है। mithun Rashi जिनका आराध्रा नक्षत्र के अंतर्गत जन्म हुआ है, जिनके राशि स्वामी, जिनके नक्षत्र स्वामी राहु हैं, कु, घा, अंगा और छा, ध्यान रखिएगा, कु, घा, अंगा और छा, इस नाम से अगर आपका नाम अक्षर स्टार्ट होता है सो इस बार आपकी विदेश यात्रा कंफर्म है, यह ध्यान रखिएगा। इस बार आपकी विदेश यात्रा के लिए किए गए प्रयास 100% रिजल्ट देने वाले हैं। इस महीने कुछ अति विशिष्ट लोगों से मिला मुलाकात होगी, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट लोगों से मिला मुलाकात होगी और वो फ्यूचर में आपके लिए बहुत काम आने वाले हैं। सो फ्यूचर को बनाने का, अपने आप को ऊपर ले जाने के बहुत सारे मौके इस महीने में आपको मिलने जा रहे हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपने आचरण पर, अपने आप पर और उतावलेपन पर काबू करके रखें। अगर इन चीजों पर काबू करके रखेंगे देन डेफिनेटली एक बेहतर रिजल्ट आपको अपने जीवन के अंतर्गत प्राप्त होगा। अब क्योंकि बृहस्पति बनते हैं mithun Rashi के आगे के, को और हा, क्योंकि पुनर्वसु नक्षत्र के अंतर्गत जो अगले mithun Rashi के तीन चरण वो आते हैं, सो बृहस्पति राहु के साथ पीड़ित हैं, बट इलेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे। शेयर मार्केट से आपको बेहतरीन लाभ होने वाला है। विदेश यात्रा आपके योग बन ही रहे हैं। संतान को लेकर के शुभ समाचार आपको इस माह जरूर प्राप्त होने वाला है और नौकरी में प्रमोशन का योग बन रहा है। आप भी जानते हैं छोटे से कार्यक्रम में मैं बहुत कुछ ऐड कर दूं, it is not possible, because इतने छोटे प्रोग्राम में सब कुछ ऐड करना पॉसिबल नहीं होता है। सो इसीलिए मैं रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे लाइव आता हूं। आप मेरे साथ जुड़ करके लाइव में आराम से बात कर सकते हैं। पहले और बाद में बात करना चाहते हैं सो आप कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के और मेरे साथ चर्चा कर सकते हैं। इस कार्यक्रम को यहां पर विराम देते हैं, फिर नए कार्यक्रम में आपके सामने आऊंगा। लेकिन एक बात कहना चाहूंगा, क्योंकि ये प्रोग्राम पूरी तरह से भगवान राम को समर्पित है, सो अगर आप इसको लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और शेयर करते हैं, ये कार्यक्रम अच्छी परिस्थिति में जाएगा, आप और जानकारी प्राप्त कर जाएंगे, कर पाएंगे और भगवान राम तक आपकी हाजिरी जरूर पहुंचेगी। चलिए इस कार्यक्रम को विराम देते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।